नमस्कार आप देख रहे हैं डीबी लाइब नज़र डालते हैं इस वक्त के बड़ी खबरों पर पाकिस्तान एरलाइन्स का विमान हुआ क्रैश चुत्राल से इसलाबाबाद जा रहा था विमान विमान में 40 से ज्यादा याद्री थे सवार संसद के कारेवाही ना चलने से बीचिपे के वरिष्ट निता लालकृष्णाडवानी नारास कहा लोग सभाध्यक्ष और संसद या कारेमंत्री नहीं चाहते हैं कि सदन चले नोडबंदी के मुद्दे पर आज 13 दिन भी संसद रही ठब नोडबंदी के बाद ब्यास दरों में कटोधी की उमीद लगाए लोगों को जटका आर बी आयने की मुद्रिक नीती की समिक्षा रैपोरेट समेथ ब्यास दरों में कोई बदलाव नहीं बुलंच शहर मामले पर आजम खान को सुप्रीम कोट से जटका कोट ने आजम खान का माफी नामा किया खारिच अब 15 दिसंबर तक देना होगा नया हलफ नामा शारुक खान के फिल्मर रईस का धमाकेदार ट्रेलर रिलीज फिल्म में शारुक के साथ मायरा खान और नमाजुदिन सिद्ध की भी एहम रोल में फिल्म 25 जनवरी को हुगी रिलीज और सुप्रीम कोड ने मुंबई चेनाई टेस्ट के लिए BCCI को दी फंड रिलीस करने की अनुमती भारत और इंग्लैंड के बीज आकरी दो टेस्ट के आयोजन के लिए 1 करोड 33 लाग रुपए के फंड की अनुमती तो एद इस वक्त की बड़ी खबरे देखते रहेगे डीबी लाइफ क्योंकि यहां है खबरे लगातार